हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, सऊदी अरब की तरफ से बहुत ही अहम अपडेट आई है जो आप तक शेयर करना बहुत ही ज़रूरी है। सऊदी अरब ने दोस्तों अभी 10 देशों पर पाबंदी लगाई हुई है जिसमें इंडिया और पाकिस्तान भी शामिल है। यहाँ से अभी सऊदी अरब वही लोग ट्रेवल कर सकते हैं डायरेक्ट जो लोग सऊदी अरब से वैक्सीन की दोनों डोज लगवाकर छुट्टी पर आए हुए हों, या फिर जो लोग एजुकेशन सेक्टर में काम करते हों, या फिर जो लोग स्वास्थ्य सेक्टर में काम करते हों, या फिर जो लोग मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में काम करते हों, वो सारे लोग इंडिया से सऊदी अरब डायरेक्ट अभी ट्रेवल कर पा रहे हैं। बाकी लोग वाया दुबई होकर या वाया नेपाल होकर सऊदी अरब जा रहे हैं, चौदह दिन वहां स्टे करके सऊदी अरब जा रहे हैं। अब दोस्तों सऊदी अरब की तरफ से जो अपडेट आई है वो ये आई है कि सऊदी हुकूमत बड़े पैमाने पर होटल्स को क्वारंटीन सेंटर के लिए लाइसेंस देना शुरू कर चुकी है उन लोगों के लिए जो लोग बाहरी मुल्कों से सऊदी अरब में आएंगे विदाउट वैक्सीनेटेड, यानी जो लोग बिना वैक्सीन के सऊदी अरब डायरेक्ट एंट्री करेंगे उनके लिए क्वारंटीन सेंटर अब बहुत बड़े पैमाने पर बनाए जा रहे हैं, उनको लाइसेंस दिया जा रहा है इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन के लिए। इसका मतलब ये है दोस्तों कि जो भी कंट्री अभी बैंड हैं, जिन दस देशों पर पाबंदी लगी हुई है, तो क्या आने वाले दिनों में उनके लिए फ़्लाइटें ओपन हो सकती है, उन्हें परमिशन मिल सकता है? क्योंकि इसका मतलब साफ है, जब इतने बड़े पैमाने पर क्वारंटीन सेंटर को मंजूरी दी जा रही है जेद्दा में, रियाद में, दम्माम में और जगहों पर तमाम तर होटल्स को क्वारंटीन सेंटर के लिए उनको लाइसेंस प्रोवाइड किया जा रहा है कि उन्हें क्वारंटीन सेंटर बनाया जाएगा। आने वाले दिनों में उनको लाइसेंस देने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। इसके अलावा दोस्तों सऊदी अरब की गाका की तरफ से कल एक मीटिंग हुई थी तमाम तर एयरलाइंस कंपनियों के साथ में, जिसमें तमाम तर मुद्दों पर विस्तृत चर्चा हुई है फ्लाइट्स को लेकर, इसके अलावा एविएशन सेक्टर को लेकर सऊदी अरबिया में। तो अब दोस्तों एक ऐसी उम्मीद जगती है कि आने वाले कुछ दिनों में सऊदी हुकूमत उन देशों से पाबंदी हटा सकती है, उनको डायरेक्ट एंट्री करने के लिए परमिशन दे सकती है जिन देशों पर अभी पाबंदी लगी हुई है, जिसमें इंडिया और पाकिस्तान भी शामिल हैं। तो आने वाले कुछ दिनों में दोस्तों इस पर अपडेट आ सकती है, कोई डेट फिक्स नहीं है, लेकिन सऊदी हुकूमत इस चीज़ की तैयारी कर रही है कि क्वारंटीन सेंटर बढ़ाए जाएं, उनको ज़्यादा लाइसेंस दिया जाए और सेंटर की संख्या बढ़ाई जाए, जिसमें रियाद, जद्दा, दम्माम और जगहों पर बहुत सारे होटलों को क्वारंटीन सेंटर के लिए लाइसेंस देने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। तो बहरहाल दोस्तों हम सबको इंतज़ार करना होगा कि सऊदी हुकूमत जल्द से जल्द इस चीज़ को करे कि जिन देशों पर पाबंदी लगी हुई है वहाँ के लोगों को डायरेक्ट एंट्री करने के लिए परमिशन दे, क्योंकि जो पाबंदी वाले मुल्क हैं, चाहे इंडिया हो पाकिस्तान हो, यहाँ के लोग अक्सर इस चीज़ की मांग करते रहे, आवाज़ उठाते रहे कि भले ही सऊदी अरब अपने यहाँ क्वारंटीन कर दे, क्योंकि अगर इंडिया से डायरेक्ट सऊदी अरब जाते हैं, सऊदी अरब अपने यहाँ पाँच दिन, सात दिन या दस दिन क्वारंटीन करे, चौदह दिन क्वारंटीन करे, उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर वो दुबई में चौदह दिन क्वारंटीन रहते हैं या नेपाल में रहते हैं तो उसका फ़र्क पड़ता है, उसमें खर्चे भी बढ़ते हैं और उनकी तकलीफ भी बढ़ती है। तो इस चीज़ की डिमांड बहुत पहले से हो रही थी कि सऊदी अरब अपने यहाँ क्वारंटीन करे, उनको किसी तरह से कोई परेशानी नहीं होगी। तो अब सऊदी हुकूमत ने दोस्तों बड़े पैमाने पर होटल्स को लाइसेंस देने की प्रक्रिया शुरू कर दी है इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन के लिए। तो अब हम सब दोस्तों वेट करते हैं कि आ, कब सऊदी हुकूमत डायरेक्ट उनको एंट्री करने के लिए परमिशन देगी और क्वारंटीन को लेकर आने वाले समय में और क्या कुछ नियम बना सकती है। तो बहरहाल दोस्तों हम सबको थोड़ा वेट करना होगा, इंतज़ार करना होगा फ्लाइट के लिए। जो भी लोग इंडिया से सऊदी अरब डायरेक्ट जाने के लिए इंतज़ार कर रहे हैं, हाँ, भले ही ये फ़्लाइटें दोस्तों, क्योंकि अभी इंडिया ने नॉर्मल फ़्लाइटों पर पाबंदी लगा दी है 30 नवंबर तक, लेकिन जो एयर बबल की फ़्लाइटें हैं, एयर बबल एग्रीमेंट की फ़्लाइटें हैं, इसके अलावा वंदे भारत मिशन की फ़्लाइटें, इसके तहत सारी फ़्लाइटें अभी तक चल रही हैं और आगे भी चलती रहेंगी। तो बहरहाल दोस्तों हम सब थोड़ा इंतज़ार करते हैं, वेट करते हैं, इस पर आगे कोई अपडेट होगा इंडिया सऊदी फ्लाइट को लेकर तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।